तो ये कल वाला भी पार्ट आप लोग में देख ली दिया होगा बाकी ये 500 पॉजल सीरीज का पार्ट चल रहा है और इसके सब को बिजबल है इसके पर कॉमेंट पिटे बता दो या फी जैसे ही बता दो अवाज आ रही है सब कुछ इसके दिखरीए है तो ये मेरा रफ्तार इजनिंग बैच है जहां पर हम लोग मेंस और प्री की दोनों की प्रैक्टिस करेंगे और अच्छे लेवल पे कोश्चन्स हम लोग यहां पर इसकास करेंगे ठीक है ना चीक है और ये आपको पर्चेस करना है तो मैं आपक में है ठीक है ना बागी स्टार्ट करते हैं सेशन को तो प्रैंक कॉपी लेगे बैट जाओ सब लोग पहला कोशन यह रहा टाइमर भी स्टार कर दिया इसके लिए सफिशेंट है आई हुप सो करिये जितने लोग नहीं आप आएंगे या फिर नहीं इस क्लास को अटेंग कर पारें लाइब वह आप यूट्यूब पर देख लिए जरू मैं लिंक आप में आप पर शेर कर दोंगा ठीक ना पीडिया पर इसी ग्रूप में दे दिया जाएगा आपको कल हम लोग ने आई थिंग 310 कर लिया था आज हम लोग 311 कोशन कर रहा है मनेया लोग नहीं की है को के लोग को इंट्रस्ट नहीं है 15 लोग के अब लाइब है भगवान करीं 15 लोगों को इस बार बैंक में जॉब में जाए कर लोग को अबस्तों है को अिर कैसे अबगा टीम में बिलिगई जाएगा है गयं अबस्ट लोग भिआर झंगाए लोग बार साछ बस्टक से भंगाए झाल सबड़ सोन कर श Watts झाल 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 चलिए टाइम अप हो गया, कितने लोगों से बन गया था यह तले बताई है, किसी से बना? कोई हाथ उपर भी किया है किया देखें, किसी से बना कि नहीं बना? हेलो, तुरू बोलते क्यों नहीं हो या, आना में नहीं बना? किसी से नहीं बना? बता दिया करो कि भाई बना है कि नहीं बना है, अदर्वाइस ऐसे चुप तब तक रहोगे, मुझे गाना पड़ेगा, अब तक चुप बैठे हो, अब तो बोलना, चलो इतर देखें, क्या बात कह रहा है? कोशिन को पड़ो, कि रहा है कि फोटीन परसंस की बात कर रहा है, ज तो थोड़ा सा हमारा इमेजनेशन पावर थोड़ी सी कम है, हम लफ्ट राइड समझने में ऐसी सिट्विशन में गहभाई है, जाते हैं कुछ नहीं करना यह पूरे लोगों को आपने पकड़ के गुमा देना है अब आप बताइए मुझे को कि इस्ट क्या बन गया जब मैंने गुमा दिया तो इस्ट क्या बन गया और जो वेस्ट था वो क्या बन गया आपका नौर्थ बन गया ठीक है अब इन्हीं के बेसिस पे हम कोश्चों को सॉल करते हैं चलिए अई देखते हैं क्या बोला है परसर इन बोथ रोग फेसे अपोजेट टू इच अदर दिस्टंस बेट्विन एन तो एडजेसिंग परसें इस सेम ठीक है बोला क्या है थी परस अब ध्यां से देखना है यहां पर यू है एक दो टी मैंने का वी इनके सामने भी कोई न कोई होगा चुकि यह साउथ फेसिंग रोग वाले है ठीक है साउथ फेसिंग है वी हुई सटिंग अपोजेट टू ए तो एक बात बताईए तो आप मेरे को आप से किस ने कह जिया क यही बने गड़ा एक रहा हूं ऐसा तो मैंने नहीं का यह भी तो बन सकता था इस तरीके से वी एक दो टी यू पर आएका ऐसे ही बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही पहले हां तक किसी पुड आउट है कोड़ नहीं हम चाहिए यह कुछिए पहत हरा है आगे दिखेए किता है क्या आएक है किसी सेटिंग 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 तो दा लेफ्ट ओफ ए इसके एक़र्डिंग तो सी तो यहाँ आना चाहिए और इसके एकॉर्डिंग सीवेरा यहां आना चाहिए तो बात पर आपना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ लोग हैं, इस वाली चीज को मैं होड पर रखोंगा, तो कि बहीं, लोग कहते हैं, minimum possibility, minimum possibility वाली लेके चलो चीज, तो मैं वहीं लेके चलता हूं, इसमें साथ लोगों की arrangement बन गई, और इसको method का नाम मैं बता लिए, तो इसमें method केते हैं, free style method, इसको बना रहे हैं, आगे लिए, C is sitting opposite to the person, who is sitting adjacent to Q, तो C कि इसके opposite में इसके, और यह जो person है, यह बाला Q के adjacent में है, तो Q यहां पर होना चाहिए, minimum possibility वाला लेके चलोंगे, इसमें 3rd to the left of F, who is sitting opposite to P, तो F से E नहीं आपाएगा, F से E आजाएगा, 1, 2, 3, E, और F के सामने कौन है, जैसा की बोला इसमें, P is not sitting extremely, मैरा भी P extremant में नहीं बैठ रहा है, T is sitting 3rd to the left of S, who is sitting opposite to B, S के सामने B, S के सामने B आएगा, but T is sitting 3rd to the left, 1, 2, 3, क्या मैं इस लाइन को verify करा पा रहा हूं, क्या मैं इस लाइन को बैठ रहा हूं, क्या मैं इस लाइन को बैठ रहा हूं, क्या मैं इस लाइन को बैठ रहा हूं, नहीं, क्या मैं इस लाइन को बैठ क्या मैं इस चीज़ को तुरंट रिजेक्ट कर दू बिल्कुल यह रिजेक्ट कर दिया है वह डाउट है यहां तक देख रहता है किसी को को डाउट कर भी आ रहा है हाथ उपर किया हो किसी में अर्पुछ नो सर बहुत बढ़ियां चलो इसका मतलब कि मेरे पास जो ऑप्शन है में पास यहीं देगा जो भी मेरे कौन से देगा लेकिन यहां पर मैंने कितने लोगों को बैठाल दिया है एक दो तीन चार पांच लोग बैठाल दिया है छह साथ मुझे दो लोग की रिक्वार्मेंट ह लोग उपर दो लोग नीचे तभी बनेगा साथ परसना परपास चलो इसको मिटा देते हैं कहीं न कहीं क्लू दिये होंगे उन क्लू को पकड़ते हूं आगे बढ़ेंगे देखेंगी क्या दिया हुआ यहां तक तो सहीता बोला क्या था कि क्यों वाला यह वाला बंदा हो सकता है और क्यों वाला यह वाला बंदा हो सकता है चाहूं तो मैं यह वाली पॉसिबिल्टी बना के चलो चाहूं तो मैं यह वाली पॉसिबिल्टी बना चलो या फिर सबसे अच्छा तरीका जब भी ऐसा सिट्वेशन आया करे जब भी ऐसा को डालना है तो वो दो लोग कैसे बन सकते हैं किसी के ही तुम तीन पेर बना दो फटा जित्ती जल्दी हो सके मैं आठा देता हूं यहीं कि मैं कॉपी बना रहा हूं देखना ध्यान से आसामी रहेगी थोड़ा सा केसे को समझने में और रिजेट करने में भी ठीक ना और एक और मैं बना देता हूं एक तोधना जिहां से ब्लो launch सात लोग को खालना है तो सात लोग ऐसी भी हो सकते हैं दोनो लुग इधर हो या फिर दोनों लोग इधर हो या फिर एक लोग इधर हो हूँ एक लोग इधर हो, एक लोग इधर हो, साथ लोग हो गए, बन गए साथ लोग, अब चीजों को हम आगे लेके, वह फॉर्वर्ड लेते हुए चलेंगे, बस अब यह है कि हार एक एक में हमको जो बाते ऊपर बोली गई है, उनको बठालते हुए चलना है, सिंपल है, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है, चलो देखते हैं, E is, देखो, C is sitting opposite, अच्छे, यहाँ पे भी अभी देखा जाए, तो हम क्यों कोई यहाँ बठाले, क्यों कोई बठाल, अलग possibility बनाए, नहीं, नहीं, इतना नहीं सोचना है, E is sitting third to the left of F, who is sitting opposite to P, P is not sitting extreme end, तो F, say, F के opposite में B, 1, 2, 3, E आएगा, F के opposite में B, 1, 2, 3, E आएगा, यहाँ से भी बात बन गएगा, रुक जाओ, और सोचो, P is sitting third to the left of S, who is sitting opposite to B, इसका मतलब अगर हम कहें S, तो 1, 2, 3, आएगा, S, 1, 2, 3, ठीक है, R is not opposite to E, at least three persons are sitting between G and D, ओके, यहाँ थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा problem आएगी, देख लेते हैं कि क्या कोई possibility छूटी तो नहीं, कुछ, कोई line उपर में छोड़ी हो, 3 person U और V के बीच में हो गया है, और V is sitting opposite to A, हो गया है, C is sitting second to the left of A, A से second left में C है बिलकुल, ठीक है, C is sitting opposite to the person who is sitting adjacent to Q, ठीक है, P is not sitting, it's U and at least three person, R is not sitting, ठीक है, चलो, पटाफ़त देख लेते हैं, अफिर तो यहाँ पर, पर तो लोग निकल जाए, चलो, देखो यार, यहाँ पर, C के सामने वाला जो बंदा, इसके अज्जेस्ट में क्यूँ, तो यहाँ पर भी Q और यहाँ पर भी Q नहीं सोच सकते हैं, हम, चलो, इस बार देख लेते हैं, क्यों को यहाँ रख लेते हैं, Q को यहाँ रखे हैं, तो क्या बाल बन रही है, अब यहाँ पर अगर रखने पर मुझे दिख रहा है कि C is sitting opposite to the person who is sitting adjacent to Q, E is sitting third to the left of F, who is opposite to P, तो F के opposite में P आ जागता है, और हम कहीं नहीं लिख सकते हैं, अगर हम ऐसा situation रख रहे हैं, चलो, हम F को यहीं रखना पड़ेगा, और कोई option नहीं, F के opposite में P यहीं हो जाएगा तब, ठीक हैं, और F से क्या बोला है, जो E है, वो third lap में, 1, 2, 3, E यहीं हो जाएगा, और कोई option नहीं है, अब इस scenario में बोला था, कि T is sitting third to the left of S, तो मुझे पता है, कि S के सामने, यहीं आ सकता है, और कोई possible नहीं है, तो T यहां आ जाएगा, S के सामने B है, यह हो गया, और क्या बोला था, R is not sitting opposite to E, तो R तो आ पोजित रूगेंगी, तो मेरा बनता हो, दिख रहा है क्या, जो देख रहते हैं, at least 3% between G and D, अभी बताओ, G and D के बीच में, at least 3% तो बैठी नहीं रहे न, at least 3% G और D के बीच में बैठाली नहीं पा रहे हैं, इसका मतलब कि मेरा case गलत है, चीक है, दूसरा तरीका मतलब क्यों को मैं यहां सोचूँगा अगर, तो मैं कहां पर रखूँगा, F को ultimately यहां रखूँगा, F के सामने B था, 1, 2, 3, E यहां आ जाएगा, G and D के बीच में at least 3% मतलब G and D यहीं आ सकते हैं, G and D यहां आ सकते हैं, इसके लाब और कोई option नहीं है मेरे पास, इसके लाब और option नहीं ना, G and D के लिए, फिर भंच जाएगा air मामला, B को कहां बठा लोगे, यहां बठा लोगे, और S के सामने B नहीं आ सकता, S who is sitting up positive, यह तो बिल्कुल गलत हो दिया, थोड़ा fast यहां चाहिए काम, मतलब थोड़ा जल्दी अगर हम चक करेंगे, तो चीज़ें बन जाएंगी, चुलों यहां देखेते हैं इस वाले case में, क्योंको हम यहां अगर हम सोचे होते हैं, तो F के third right में, F, one, two, three, E यहां आएगा, F यहां रखेते हैं, तो one, two, three, E, चुलों देखते हैं यहां पे, F, तो F यहां रखेते हैं तो P एक्स्ट्रीमेंड पे आएगा, पाप पड़ेगा, लिखनी सकते, क्योंकि बात बोली कि P is not sitting extreme end, तो F यहां लिखे होते हैं, F को यहीं लिखना पड़ेगा, सामने B लिखना पड़ेगा, 123 E को मुझे यहां लिखना पड़ेगा, उसके बाद हमें S के सामने यह वाली condition, फिर contradict कर जाएगी, कि S के सामने नहीं पड़ेगी, तो चीज़ें दिख रहे हैं, कि S के सामने B नहीं लिखता हैंगे, और S से 3rd left में हमको T को भी लिखना है, तो यह तो बिल्कुल नहीं बनेगा, बिल्कुल भी नहीं बनेगा, यहां पर Q को सोच रहे हैं, तब भी तो देखो, तब भी कुछ नहीं बनेगा, ultimately यह भी cancel होगा, यहीं मेरा final answer बनेगा, अब देखने तो इसमें कहां पर भी हम Q को लिख सकते हैं, अगर manager Q को यह लिखे होते, तो F को यहां लिखे होते, तो F से 3rd left में बने नहीं पाते, F को यहां लिखे होते हैं बने नहीं सकता, क्योंकि F के सामने P नहीं आता, तो confirm है कि Q यहीं आएगा, confirm है, F यहीं आएगा, P है confirm, 1, 2, 3, E, confirm, यहीं आएगा, that's it, that's it, S के सामने B, S के सामने B, यहां आएगा S, यहां आएगा B, 1, 2, 3, 3rd left में T, G और D के बीच में 3%, मतलब at least G और D, हम decide नहीं कर सकते, यहीं आया था क्या, P, Q, R, R आपकी सामने ही हो जाएगा, Final Answer, थोड़ा सा fast हमको चेक करना है, तो कुछ में ज़्यादा Time Spend किया नहीं, जो Time Spend किया है, थोड़ा बहुत इस नहीं किया, इसमें तो Time Spend बिल्कू गी नहीं किया, कोई यहीं आ रहा था Answer क्या, सकते हैं यहां बहुत बहुत करो, सब लोग अपनी आंसर से, कोई बोल को नीड़ा भाई, किसी ने किया भी था, यह अलग कोशन की नहीं, कि बना ही नहीं था, मैं बीच में भी आया, चलो, बना ही नहीं था, अचा यहां पर कितने लोग जुड़े, साक्षी तुम बताओ, आर सिंग, शोक्स, कार्तिक गर्ग, अमरेच चौहार, यह लोग जुड़े हों क्या हुआ, कुछ हो तो बताओ, रिस्पॉंस को तो, वो लास्ट वाला पोजिशनिंग गलत हो गया था बसुड़े हैं कि हमने किस तरीकी से ट्रेकी कोशन को डीर किया है, क्रिस्टल क्लियर करके, कि इन तीन के अलावा मेरे पास कोई अप्शन नहीं बनेगा, जी सर्थ, बोलो, तो आंसर सबका यहीं आना चाहिए, और कुछ आ नहीं सकता, इस बार हम भी मैच करा लेके आंसर, मेरे पास आंसर है क्या इसके देखेक मटली है, मेरे पास इसके आंसर एक तो तो ओ के आर वी बी टी क्यू यू यू एस, आर वी बी टी क्यू यू यू एस ठीक है, अब इसको आंसर तुम लोग करना है, जैसे clockwise हुआ है तो इसको वापास उसी position बठाल दो, समझ में आ जाएगा, ठीक है ना, समझ दो आ जाए सबको, आया की नहीं आया भाई, जी सर, अगर इसी को दुबारा, एंटी क्लब वाइस घुमा देंगे तो जिस तरीके से बोला तो इस्ट और वेस्ट वाइस सिचुएशन में अंसर आ जाएगा, अगला question थोड़ा और त्रिक है और इसको अपने टेलीग्राम ग्रूप में पूछा गया था, रुपेश अभी हो तुम क्लास में क्या, यह सर्, हो सर्, यहाला question याद आया, यहाला question याद आया, यह question दिखें, चलो, तीम नट दे, तीम नट दे, तीम नट दे, करो उसको सम, वैसे कोई लोग अगर चार ग्रेट भी ले रहे ना, तो भी ठीक है, कोई दिख कर दिख, यह question ही चार ग्रेट वाला लागी है, अगर आप ले रहो तो, लेकिन समझना की कैसे करना है, जिसने जिसने माइक आउन किया है, फ्लीज बंद करना है, म्यूट करना है, कुशन थोड़ा एज़ी है, क्योंकि चीज़े connect है, बस pen जल्दी चलना चाहिए, pen जल्दी चला, concept समझ में आया, कुशन सौल बोड़ाइबर, बस यहीं दो कुशन तफ थे, बाकी के त्हीं बहुत असान है, बहुत असान हैं, बहुत असान हैं। यह तो कुशन अभी हमको मिला है, अतुल शर्मा के नाम से कि स्टोड़न्ट है, उसने मुझे message किया आता है। सर बिहाइंड मतलब क्या मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, हमने सामने बैठे है या साथ में बगल में पीछे, left right क्या है। जब पहली बार ऐसा कुशन मिलता है, स्टुटन को तो वह ऐसा ही सवाल पूछता है, तो tension not, अभी explanation के वक्त पे तुमको imagine भी करवा देंगे। ठीक, ठीक, बद दो में अब जो, दो में अब जो, चीज तो यहीं देखनी है, कौन उस चीज को समझ रहा है, reasoning is all about की आप समझते कित्ता हो ना, चलो time up हो गया है, खोप सो किसी सब बना नहीं होगा, थोड़ा बहुत भी नहीं बना होगा, बहुत time अभी और चाहिए होगा, ठीक है, अब देखो यहाँ पे, कुशन को पड़ो, six persons are sitting in a linear row, facing north, ठीक है, दिमाग में सबसे पहले क्या बनाया होगा, आपने, ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ठीक है, ऐसे बनाया है, सबने यहीं किया होगा, इवन मैंने भी जब पढ़ा था, जब तक मैंने इस term को नहीं पढ़ा था, तुब तक मैं समझ नहीं पाया था, six other persons sitting in another row, parallel to previous row, parallel में facing south, तो मैंने भी ऐसे कर दिया, ठीक है, फिर मैंने देखा कि, person in one row is exactly behind the person in another row, यह लाइन परते ही, मैंने का, अरे दादा, यह क्या करती है, इस person का behind तो यहाँ पर बढ़तेगा, और इस person का behind तो यहाँ बढ़तेगा, यह तो मैंने, मैंने diagram ही गलत बनाया है, मेरा time आ था, इसमें गया, diagram ही गलत है, कब ऐसा scenario बनेगा, कि एक person, दूसरे person की behind में बैखे, अब वो direction बनाया, तब वो बनेगा ऐसा, कैसा? बोलो, जिसने पूछा था भी मुझसे, नाम नहीं है, पता मुझे, उसको clear हुआ, इस person का behind कौन हुआ, यह हुआ, इस person का behind कौन हुआ, यह हुआ, बोलो, clear हुआ, पहले यह बताओ, अब समझ गया होगी कि कहना क्या चाहता है, अब सवाल में सब कुछ, अब इसको में डागे हुआ, जब यह बात समझ में आगी, तो देखो, एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, यह आपके ऐसे हैं, और यह आपके north facing में हैं, तो मैं बहुत खुशूरती से एक डाग्राम इसको बनाऊँगा, अभी क्या कहता है कि you is sitting at the corner, क्या मुझे पता यू कहां पर, नहीं पता हमको, क्या मुझे पता यू कहां पर, यहां पे है, यहां पे है, यहां पे है, यहां, make four possibility, फटा फटा, अगर बना सकते हो, तो अगर नहीं बना सकते हो, तो एक एक करके चिकल लो, नहीं बना सकते हो, तो एक एक करके चिकल सो, otherwise you don't have any options, आगे पढ़ते हैं, क्योंकि देखो, आगे क्या बूलागे है, one person is sitting between you and b, b is sitting exactly behind o, आप देखो एक बाद बताओ, behind तो बन सकता है, यहां मैंने यू को यहां रखा, suppose, एका gap देखे कि b, ध्यांस देखना है, मैं एक एक चीज़ बताऊंगा यहां पे, यू एक गाद देखे, b, b के, क्या बोला है, o is sitting, sorry, b is sitting exactly behind o, तो o हम यहां देख सकते, o के exactly behind me b है, बोलो agree, ठीक है, सर, अगर हम you को यहां लिखे होंगे, एक गाद देखे, b, o के exactly behind me b है, बिल्कुल ठीक है, सर, तो यहां कि अगर कि यहां रखे वियाइंद में बिलकुल हो रहा है कि नहीं हो रहा है पेले यह उता हो चारु चीस वैलिड हो रही है तो क्या करोगे और आगे पढ़ने पर दिखराएं कि एक एक लाइन से कनेक्ट है ध्यान से देखो तो सिंपल चार्ड डाइग्राम बनाके सिंपल यूणियों क्रोस करते हैं चलना है अब बहुत से लोग सुचेंगे कि या चार्ड डाइग्राम प्री में आएगा नहीं कभी कभी नहीं आयगा बच्चें दर क्यों रहे हो कभी नहीं आयगा लेकिर अट दिस्ट कम चे कम धप्रॉसर तो तो बढ़ा उपनी वहले चार् प्रॉच्छ्च एकश्याम में तुम रीयल हैते हैं डुठी में किसी पजल म में तुम चार्फ गया होगी या पाँश्श्या मे एक दो, 3, 4, 5, चा आपना लेते हैं गूश्य मैं फटा फटफट, एक बार को U यहां, एक बार को U यहां और एका गैप देखें, वी हम बना देता हूं सिंपिल था कि ध्यान रहे एक एक बार बस एक सब्सक्राइं इस सब्सक्राइब right of o, तो एको connect है, एक एक चीज़ connect है, o की, क्या बुला है, e sitting second to the right, तो e यहां आजाएगा, बिल्कुल, o है, second right में e यहां आजाएगा, बिल्कुल, o यहां है, second right में e यहां आजाएगा, o यहां है, second right में e यहां आजाएगा, तो यह L का immediate left हुआ ना, right तो हुआ नहीं ना, बचे आप तीन case, बचे आप तीन case, यह भी भी नहीं लिख सकते, क्योंकि बोला है कि E is sitting, E is sitting exactly behind the person, E किसके behind में, इस person के behind में है, देखो, और यह person immediate right of L है, हट गया है कि नहीं हट गया है, बचे दो case, यह तरह तो तुमको समझ में ही आजाना चाहिए था, चार case बनाने वाला था कि नहीं था, नहीं था, अगर आप फोड़ा बहुत आगे पीछे करते हैं, समझ जाते हैं कि भी आगे नहीं पर रहना है यहीं ही, खतम करनी है कहानी, था के रीद करने से, चलो एके डापोजि mercury यह जो बंदा है, यह वाल बंदा है यह ल के immediate right में हैं, तो यहीं आएक यह घ्ल खितम, खतंब Hey कितने case मोना था कि मालतर two case में तो बनने वाला था, बनाया तो दो भी case में है, चलो ठीक है मैं कर दोगा है को बात नहीं कर दोगा है चेक कोई इशू नहीं है आगे देखे क्या बोला है कि T is sitting second to the right of L L से second right में T बिलकुन L से second right में T बिलकुन T is sitting behind the one किसके behind में है इसके behind में ना इसके behind में है who is sitting second to the right of H that means कि H यहाँ आएगा पी किसके behind में इसके behind में है ना इसके तो यह है ह से second right में है तो H यहाँ आएगा तभी जाके H से second right में होगा बिलकुन C is not sitting exactly behind L, C यहाँ नहीं आ सकता, L के behind में C नहीं आ सकता P is sitting exactly behind the person who is sitting immediate right of Y, Y is not immediate neighbor of O H is facing north more than two person sitting between R and C, okay R and C यहाँ तो कभी नहीं लिख सकते, ना R and C यहाँ नहीं लिख सकते, more than two person between R and C only one possibility, C तो यहाँ आएगा नी, R, C C तो यहाँ आएगा नी, R, C अब यह कहरा, S जो है north facing में है, S तो यहाँ बैठाल दें, तो Y और P को यहाँ बैठना लोगे क्या, अरे भाई बोला क्या था, पढ़ो रहें को, P exactly between, behind the person who is sitting immediate right of Y, case cancel, हटा दू, यह बात बात बनेंगी, और Y जिसके बगल में नहीं है, Y, O के बगल में नहीं है, तो guarantee है कि Y के immediate right में यहाँ आ जाएगा, और S आपके सामनी, final answer यह देगा, बोलो, क्यों डाउट है, किसी को तो पूछो, मैं हाथ देख रहे हैं, किसी ने उपर किया है, क्या admin तो चड़ा गया है, भाई भी, किसी उपर एक सिगन, R सिंग, allow to speak, बोलो, बोलो भाई, हो गया, हो गया, सर, clear हो गया, एक सिगन, सब को mute क्यों कर दिया, मैं ऐसा काम करता हूँ, सब लोग बोल सकते हैं, चलो, लेकिन बड़ा, वो हो जाएगा, ना, चलो हाथ उपर, रुपेश ने हाथ उपर किया है, हाथ होंगे सारे के, हाँ, दो किस्ट बंद कर रहे था, बाकी दो किस्ट करने से ऐसा ही बना था, चलो, बाकी भाई, आप लोग को, बाकी सब लोग प्लीज अपने आपको मिल्ट करते चले जाओ, जिसको बोलना, अनमिल्ट करके बोल दो, लेकिन बाकी लोगों का क्या सीन है, यांचित ने ऐत ओपर किया अंकित बोलो जैसे आप प्री में बोले कि इतने केसे नहीं बन रहें तो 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 क्या परलेली ले चलना सही होगा या अपना लॉक्त पेजाना चाहिए कि एक पकड़के चले वैसी situation जिसमें minimum possibility तुमको लग रही कि हमाई इस question minimum लग रहा है चीजे बाखियों में भी time लगेगा तो उस पर focus करो जैसे वो cancel हो जैसे मैंने पहला question किया था जैसे मैंने पहला question किया था उस तरीके ले करनो तो जाना सही रहा है और अगर parallel लेकर चलो तो अच्छा कोई तरीक कियो miss हो जाता है कियो miss हो जाता है गलती किसके में तुमारी reading में तुमारी concentration में तुमारी concentration बढ़ाओ ना पढ़ो ध्यान से पढ़ो और समझो भी तो totally मैं कहा रहा हूँ कि reading अगर आपके अच्छी होगी तो reasoning में बहुत अच्छा मार्स लेया होगे trust me अगर तुम्हें reading अच्छी की है तो focus कर अपनी reading पे एक तीर से दो निशाने होंगे reading भी अच्छी होगी English में भी अच्छा करोगे, RC में भी अच्छा करोगे, sentence improvement में भी अच्छा करोगे तो reading पर focus करो, read करो जितना read कर सकते हो तुम्हें जो मन करता है read करने को तुम वो read करो, बट एँग्लीश में करो अगर तुम्हें love story read करो, तुम्हें horror movie, horror story read करने में महाता है तो वो रीड करो, लेकिन रीड करो, नॉवल पढ़ने मजा था, तो नॉवल पढ़ो लेकिन रीड करो, ठीक है ना? चलो, अगला सवाल पढ़ते हैं हम लोग, चलो, म्यूट होजा भी कलो अपने आपको, म्यूट कलो, next question on your board, try to solve this question within cleannet, and I don't, कि आप ये लोग तीन रट में ना करता है डूए वेल कोश्चन है पोड़ाओ पिस्टाइब ना करता है अॉए येज वेल करता है आ वे वेल कोश्चन है आ येल येख वेल कोश्चन है येफ जगाँ कर्चेको लागज आ रहा बारें पित करता है झाल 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 प्रेक्टिस के रहता है क्योंकि इस कोश्चा में कुछ भी ऐसा नहीं था 3, 2, 1 से 4 फ्लोर अबब तो गैप कितने का होगा y और s के बीच में तीन का 1, 2, 3 का गैप देखे पैटर्न ऐसे ही रहेगा दोनों आपके प्राइम नंबर फ्लोर पे हैं मतलब ये दोनों आपके कैसे पे फ्लोर पे आएंगे एक प्राइम नंबर फ्लोर पे कहां का आ सकते हैं अगर का आपका गैए s तो एक दो तीन के य आ रहा है लेकिन वाय तो प्राइम पे नहीं आ रहा है इस एक दो तीन वाय प्राइम पे आ रहा है विल्कुल य साथवे नंबर पे और s भी तीन नंबर पे जो की prime number है, आगे और देखते हैं, next prime number आपका S, एक दो तीन, भई, बिल्कुल बन रहा है सर, बिल्कुल बन रहा है, और आगे कोई prime number है ही नहीं, 11 है बट उसके बाद हम बैठा लेहीं पाएंगे, तो मेरे पास तो यहीं दो option बने हैं, यहीं दोनों option बने हैं, आगे अगे आगे अंड को तो यहीं दिखेंगे न, P lives second to the above X, एक से एकर ग्याप देखे, P को ही दिखना है उपर, and both lives on the odd floor, अब odd floor पे X को एकर ग्याप देखे, P नहीं दिखता हैंगे, एक्स एकर गैप देके पी, एक्स एकर गैप देके पी नहीं बनेगा, इस वाली केस में तो यहीं बला हम एक्स और पी को महीं बठाल सकते हैं, एक्स एकर गैप देके पी बनेगा, एक्स एकर गैप देके पी बन जाएगा, यह भी बन सकता है, देखो यह, और एक्स एकर पढ़ा, you live on the first floor, you यहाँ लिए देंगे, अब जो X और P अली condition बन भी थी, वो तो cancel होगी, X यहाँ आएगा, P यहाँ आजाएगा, बात ख़र तो, बनना तो दो ही में था ना, V lives second to the below O, O says second below V है, O हूँ second below M, एका गयाँ दें कि M pattern हैसी ही बनाएगा, L lives on the prime number floor, but not adjacent to X, मतलब L यहाँ नहीं है सकता है ना, L यहां नहीं आएगा XCAD जिसे L को तो आना प्राइम नमबर पे है. L तो और कहीं आई ही सक्ता, L तो यहीं आएगा ठीक है, R lives below Y, Y से नीचे R, यहीं आएगा, M does not live above T, तो M यहाँ आजाएगा, एक कर गेप देंगे, O आजाएगा, एक कर गेप देंगे, V आजाएगा, बचा कौन है, क्यूँ? सबका यहीं आया था, एक पर यह था, तो match करा लो, एक पर cross match करा लो, आज यह question, team net से जादा लेकर question, एक दम exam audited question, team net के अंदर आराम से हो जाने वाले question था, सबसे यहीं आया था, चलो, बहुत बढ़ी है, तुम लोग बोलना चाहो, तो हाथ उपर कर सकते हो, achiever ने हाथ उप किया है, हाँ बोलो, achiever, यह से बन गया था, वो गल्टी से, बन गया था, चलो, कोई बात भी, म्यूट कर लो, ठीक है ना, म्यूट कर लो, अगला सवाल, आपकी screen पर यह रहा, और, इस में भी आपको मैंने तीन मिनट दिये हैं, चलिए करें, कर दो. झाल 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 जो तैम अप हो गया बना किसी से किसी ने बनाया हूँ आ सर हो गया अराम से होने वाला था है इतना भी इतमत्रक्स पर डिफिकल्ट कुछ ऐसी चीज थी नहीं की प्रॉब्लम क्रिएट करें कुछ भी नहीं था ऐसा इसमें ना चलो बनाते हैं क्या कहा रहा है पहले तो यह देखते हैं हराम से हो जाने वाला था थीन नट is more than sufficient है साक्षी ने भी देखो डन कर दिया रुबेश ने भी कर दिया चलो देखो कहां पे क्या बोला है जैनुवरी कितने जिनका है तीन और बारह देखो मैं इस तरीके से बनाता हूं फ्लोर लाइक इसको पहते हैं तो इस तरीके से ज्यादा प्रफेर्शन दिया दो यह स्ट्रक्चर इसी तरीके से बनाया पर सब लोगा ना जन्वरी मार्च मार्च भी आपका तीन और बारह का जून जून कितने महीने का होता है किते दिन होते हैं किते होते हैं थर्टी थर्टी बहुत बड़ी अगस्त में एकत्यस क्यों सही जवाब यह आपके टिप पे याद होना ची याद इक्तम समझ लीजे एकत्यस और सब्टेमबर थर्टी इस तरीके से हमने एक स्ट्रक्चर बना दी गया अब आगे देखी गया जैसा बूला गया है कुशन बिल्कुल वैसा कड़ेंगे कि जे एटेंट जस्ट विफोर आई दोनों सेम मन्त में होंगी विच देस नॉट है थर्टी बन डेस थर्टी देस वाले को पकड़ो जे एटेंट जस्ट विफोर आई आई से जस्ट विफोर जे आई से जस्ट विफोर जे थोड़ा सा और आगे बढ़ा लेटें टर्ट वाटी तो आई ज़रोग पड़ी तो बना लेगे दा लास्ट परसंग अटेंट असमनार इस थी तूट क्या इसके जरूद है ना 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 सर फ्क ही में काम बोरा है लित इसके पास फइपडस रिल यहां तक तो शमझ रिया न आई between i and h, who have six box, अब बात बनेगी देखो, i to 1, 2 करके h, h who have six box, तो j, i, 1, 2 करके h, h क्या हो, बैट टिलाओ, एक सेकंड, छिल, क्या है, कि i और j, आपका h हो गया है, h के पास कितने box है, number of box, six ते, f के पास तीन box है, और a और f, दोनो और नमबर बेट पर हो रहे है, that is third, मतलब a और f, दोनो तीन तारिक पर आएंगे, तीन तारिक पर, एक है, e is second person, who attends the seminar after a, तो a के एक गैप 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 e, होना चाहिए, कुछ ऐसा, e is second person, who attends the seminar after a, after a, e के बाद, ठीक है, तो a, a का गैप e, आ सकता है, a, a का गैप e नहीं आएगा, a, a का गैप e नहीं आएगा, यहां आ सकता है, यहां वाले case में देखे, a, e नहीं आ सकता, नहीं आ सकता, a, और e, किसी को डाउट है क्या, नहीं सर्, a, e, ठीक है, f को थर्ड पर लिखना था, f उपर चला जाएगा, c नहीं लिखने हैं, c नहीं लिखने हैं, अच्छा हां, यहां c नहीं लिखने हैं, कोई बात ही, रह गया था, thank you बताया आपने, ठीक है, चलिए, अब क्या बोलाए, कि, g attend the seminar, just after the person, who has seven box, seven, ठीक है, b attend before d, d से before, to b है, d who attend the seminar, just after, who does not attend the seminar, just after f, ठीक है, तो d यहां नहीं आ सकता, na, d यहीं आएगा, b यहीं आएगा, और seven के बाद, g यहां आएगा, यह तो बन गए यहां यहां पर, इस वाले कि, इसको दिख लेते हैं, यहां पर क्या बात बन रही है, d यहां नहीं आ सकता, वैसे भी d नहीं आ है, और फिर d से पहले तो b को लिखना है, अगर हम d यहां लिखे होते, और, b यहां, या फिर यहां लिखे होते, तो हम seven के, तुनन बात, g को नहीं लिख पाते, मेरे हिसाब से, या फिर अगर हम, b को यहां लिखे होते हैं, तो, seven तो bullet होगा ना, seven क्या होगा? sir, f के पास three box है, अच्छा, x की value दियो, यह दिया होगा है, क्या दियो? sir, f के पास three box है, एक सिक्ट, जे देंग, ठीक है, c के पास five box है, x के पास three box, h के पास, हाँ, f के पास three है, okay, f के पास three है, तो तो यह वाला cancel गलत हो जाएगा ना, फिर तो, तो मैं करूँगा, d अगर यह दिया होता, तो मैं b को यहां नहीं पाऊँगा, तो मेरे के पास, ultimately, b यह हो जाएगा, b यह हो जाएगा, seven ही हो जाएगा, और g यह हो जाएगा, खतम खान ही, एक यह चीज़ की वज़े से, देखो, पूरी दिक्कत होई थी, f के पास तो तो तीन अल्रेडी था ना, तीन तो अल्रेडी था न, f के पास तीन था, तो बिल्कुल अराम से, तो यह वाला case cancel हो जाएगा, यह वाला case सही हो जाएगा, पिल्कुल, अब सही है, सर, आप date and box को combine कर दिये, such that three, अब सही है, ठीक है, बराबर, सबकर यह आया होगा, होगा, सबकर यह, इसके लाब और कोई option नहीं आ रहा है, same है, चलो, लास्ट सवाल के और बढ़ते हैं हम लोग, किसी कोई problem है, तो देख लेता हूँ कि किसी ने हाथ उपर किया हो, किसी ने हाथ उपर किया है, नहीं किया है, येस, एक से अन्विवेक उपाद्याए, विवेक बोलो भाई, कर दिया, अन्यूर तुमको, चलो, नेक्स वे बढ़ते हैं, हाँ, सर, ये पेले वाले के अंदर, क्यों नहीं सेट हो रहा है, क्या, पहले में क्या नहीं हो रहा है, सर, ये के seven books कैसे आएंगे, यदि हम पेले वाले में रखे तो, इसमें seven यहाँ पे, हाँ, ये भी सही है, सर, आगे समझ रहा है, समझ गहें, तो ये cancel हुझाएगा, ये सही, चिप, चलो, लास सवाल है, हिंदी में नहीं है, सबसे easy सवाल है, बनाऊँ, का लास सवाल है, ये इसमें पेस्वास, ये ये कि उाईब आएब से अब और ये, झाल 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 श्रिया ने सबसे पहले लिखा है ने रुपेश ने लिखा है सबसे पहले डन पे श्रिया अरूरा ने लिखा है डन बहुत बढ़ी हैं इन दोलों लोगों के लिए आराम से तीन मिट के अंदर होने वाला कोशन था आप जो बचे समय न इन पे आप पांचो कोशन हो रहा हो ना चलो देखते हैं इसको क्या बना हुआ है कि 10 persons की बात बोली गई है जैसा जैसा बोला गया है longer side पे दो लोग बैटे गए हैं corner पे आप लोग चाल लोग बैटे गए हैं तो जैसा बोला ऐसा कर दिया person जो की corner पे बैटे हैं वो center के और देखे हैं कर दिया बाकि सभी लोगों को facing away from the center रहा दिया x5 is sitting third to the left of extent and immediate neighbor of x5 are facing the center तो कग possible है कहा possible x5 चाहा तुम इस साथ लिख तो चाहिए साथ नी तो कोई बात नी बनेगी ठीक है मतलब बात बराबर है दोरों symmetric diagram है आप x5 को यहां लिखें कि दोरों neighbor inside में है बहुत बढ़िया यहां पर लिख दे थे थे दोरों में parallel ही लिके चल रहा हूँ अभी x5 is sitting third to the left of extent यहां तो भी है यही आएगा x10 x10 तभी तकर left में आपका x5 आएगा one person sitting between x5 and x8 x8 x9 is sitting third to the left of x8 third to the left 1 2 3 x9 third to the left 1 2 3 x9 one person sitting between x9 and x4 x4 who is facing away from the center x9 ek a gap x4 ek a gap x4 center में तो आई ही नहीं रहा है x4 who is facing away from the center away from the center तो यहां जाओ चुपे चाप यहां वाले बात में एक गप x4 ek a gap x4 नहीं आएगा तो x4 यहीं आएगा ठीक है बात में बात में वाले रहीं? who is away from the center बोलाए ना? तो मतला facing outside जो का 2 person between x4 and x3 x4 1 2 1 2 x3 1 2 x 3 one person's x3 and x1 who is not facing the center x3 एक अगर x1 नहीं आ सकता x3 एक अगर x1 100% अब यह है x2 और x6 x6 और x2 x1 के नेबर में नहीं है यहां नहीं आ सकते तो यहां आने की संभावना पूरा-पूरा है यहां आने की संभावना पूरा जो बचा x7 वो यह हो जाए मतलब आराम से 3 निट के अंदर बनानों गया मतलब 2 मिनट 45 सेकेंड 2 मिनट 50 सेकेंड लेकी खतम करो पूरा चलतों सेम तब कर जहीं आया होगा सेम बोलो बाई यह सेम बाई चलो बाकी यह हम लोग का कौन से पार्ट खतम उचका है पार्ट नमबर 56 ओबर हो गया हम लोग ने अब तक जो है 315 पॉसल कर लिए है ठीक है और पीडिएफ में आप टेली ग्राम गूट में जेदूँगा यहां पर भी दे दूँगा बाकी चार बे तक आज हमारा टालिगर करके चार बे तक खतम कर ले तो कैसा लगा कोशेंब लेबन? बाकी चिसको रफतार रिजनिंग बैच सेट करना है इक दम ग्जाम उरिएथ प्रेक्टिस करा है बाकी मंडे से देटा सॉफिशंची शुरू होने वाला है नाहिन पीम पर और डेटा सॉफिशंची ऐसा टापिक है जिसमें मैच सबस्यादा वीडियोत कराओंगा अबग दस वीडियोस इसमें भी आने वाले है यूक है यूटिब पर पढ़ी हुई है डाइट यूटू चैनल पर देखे न ठीम भाई बाई खत्म करते हैं फिर किसी को और कोई दाउट हो तो पूच सकता है अधर्वाइस मैं निकलताओं फिर यहां से जाओं मैं चलो बाई-बाई टिपके यान है मैंने से लिगाई थेंक्यों से थेंक्यों से